हेलो दोस्तों, मेरा नाम है jagmohan sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel. आज पढ़ेंगे हम संख्या पद्धति के बारे में। तो शुरू करते हैं संख्या, जो वस्तु के परिमाण अथवा इकाई का अपवर्त अथवा प्रश्न कितने हैं इस बात का जवाब देता है वो संख्या कहलाता है। जैसे कितनी किताबें, कितनी चीज़ें, तो पाँच किताबें, दस चीज़ें आदि। और इनको जो रिप्रेजेंट करने के लिए हम जिस सिस्टम का प्रयोग करते हैं वो कहलाता है डिजिट। तो हम नंबर्स को लिखने के लिए डेसिमल numbersystem का प्रयोग करते हैं, ठीक है, तो ये डिजिट कहलाते हैं। कई और भी अंकन पद्धतियाँ हैं, बाइनरी, उनमें दो डिजिट होते हैं, ज़ीरो वन, हेक्सागोनल जिसमें सिक्सटीन डिजिट होते हैं, ऑक्टा जिसमें आठ डिजिट होते हैं, डेसिमल numbersystem में टेन डिजिट होते हैं। अब संख्यांक क्या कहते हैं? सिस्टम को रिप्रेजेंट करने के लिए, numbersystem को रिप्रेजेंट करने के लिए जिन चिन्हों या प्रतीकों का प्रयोग किया जाता है उन्हें संख्यांक कहते हैं। वन से लेकर नाइन तक और जीरो, ये सब संख्यांक कहलाते हैं। प्राकृत संख्याएं, वस्तुओं को गिनने के लिए सामान्यतः हम जिन संख्याओं का प्रयोग कहते हैं, करते हैं उन्हें गणन संख्याएं या प्राकृत संख्याएं या naturalnumbers कहते हैं। वन से ये शुरू होती हैं और फिर आगे चली जाती हैं। इन्हें कैपिटल एन से रिप्रेजेंट करते हैं। पूर्ण संख्याएं wholenumbers जिन्हें डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। प्राकृत संख्याओं में जीरो और जोड़ दें तो वो पूर्ण संख्याएं कहलाती हैं। उसके बाद पूर्णांक संख्याएं जिन्हें कैपिटल आई या जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। तो अगर wholenumbers में हम निगेटिव नंबर्स को भी जोड़ दें, यानी माइनस वाली जो संख्याएं होती हैं माइनस वन टू थ्री, इनको भी जोड़ दिया जाए, ये सारी संख्याएं माइनस की, तो ये इंटीजर्स कहलाते हैं, यानी कि पूर्णांक संख्याएं कहलाती हैं। पूर्णांक संख्याएं भी दो तरीके से अलग-अलग लिखी जाती हैं, यानी पॉजिटिव पूर्णांक आई प्लस और निगेटिव पूर्णांक निगेटिव इंटीजर्स आई माइनस, ठीक है। सम संख्याएं Even Numbers, वे संख्याएं जो दो से पूर्णतः विभाजित हो जाती हैं उन्हें हम सम संख्याएं यानी Even Numbers कहते हैं, ठीक है। सम संख्याएं Odd Numbers, वे संख्याएं जो दो से विभाजित नहीं होती हैं, जो दो से डिविजिबल नहीं होती हैं, वो विषम संख्याएं कहलाती हैं, जैसे एक, तीन, पाँच, नौ, ग्यारह, ठीक है। और अभाज्य संख्याएं primenumbers, वे संख्याएं जो स्वयं और एक के अलावा किसी अन्य संख्या से विभक्त नहीं होती हैं उन्हें अभाज्य संख्याएं कह, कहा जाता है। यानी वे संख्याएं जो या तो एक से कटेंगी या स्वयं से, और किसी तीसरे नंबर से डिवाइड नहीं होती हैं, किसी तीसरे नंबर से डिविजिबल नहीं होती हैं, वो अभाज्य संख्याएं primenumbers कहलाते हैं। दो, तीन, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, ठीक है, ऐसे बहुत सारी संख्याएं हैं, इनफाइनाइट संख्याएं हैं। एक नोटिस वाली बात है, नोट कि एक ना तो अभाज्य संख्या है और ना ही भाज्य संख्या।
वे संख्याएं जो स्वयं और एक के अलावा किसी अन्य संख्या से भी डिविजिबल होती हैं वो भाज्य संख्याएं यानी कंपोजिट नंबर्स कहलाती हैं, जैसे चार, छः, आठ, दस। ठीक। अब सह अभाज्य संख्याएं, जब दो या दो से अधिक संख्याओं में कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड ना हो अथवा जिनका मासा एक हो, वे सह अभाज्य संख्याएं को प्राइम नंबर्स कहलाती हैं, जैसे चार और नौ, तो इनका जो एच सी एफ होगा वो हमेशा एक होगा। वे संख्याएं जिनमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता है और उनका एच सी एफ फिर क्या होता है, जिनमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं होता है वन, तो वो सहअभाज्य संख्याएं कहलाती हैं, जैसे चार और नौ, बारह और पच्चीस, तो इनमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, इसलिए इनका मासा एच सी एफ हमेशा वन होगा, इसलिए ये को प्राइम नंबर्स कहलाते हैं। ये संख्याएं rationalnumbers, वे नंबर्स जिन्हें p अपॉन q के फॉर्म में लिखा जा सकता है, जहां p और q दोनों इंटीजर्स यानी पूर्णांक हों और q मतलब हर जीरो ना हो, तो वो परिमेय संख्याएं rationalnumbers कहलाती हैं। तीन बटे चार, पाँच बटे छः, ये सब क्या है, rationalnumbers. और जिन्हें इन p अपॉन क्यू के फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता, जहां p q इंटीजर्स हैं और q यानी कि हर does not equal to zero, तो वो सभी संख्याएं अपरिमेय संख्याएं irrationalnumbers कहलाती हैं। पाई एक irrational number है, रूट टू एक irrational number है, रूट फाइव फिफ्टीन एक irrational number है। अब realnumbers, realnumbers अगर सभी रेशनल और इरेशनल यानी परिमेय अपरिमेय संख्याओं को एक साथ लिख दिया जाए तो वो realnumbers कहलाते हैं। और जबकि ऋणात्मक संख्याओं का स्क्वायर रूट लेने पर जो संख्याएं बनती हैं उन्हें काल्पनिक संख्याएं कहते हैं। यहाँ पर जो रूट में माइनस लिखा होता है, यहाँ पर आप पढ़ेंगे आगे चल के तो I square is equal to one होता है। तो हम जब रूट लेते हैं माइनस टू का तो ये आई के रूप में आंसर आता है। तो ये आई फॉर imaginary number यानी काल्पनिक संख्याएं कहलाती हैं। संख्याओं के कुछ features देखते हैं जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। संख्या एक ना तो भाज्य है और ना अभाज्य। ऐसी संख्या जो अभाज्य हो एवं सम संख्या हो वो केवल दो है। यानी वह संख्या जो अभाज्य भी है और सम भी है, दो प्रॉपर्टी है, वो संख्या है टू। दो परिमेय संख्याओं का योगफल या गुणनफल सदैव एक परिमेय संख्या होती है। दो अपरिमेय संख्याओं का योगफल अथवा गुणनफल परिमेय और अपरिमेय कुछ भी हो सकता है। एक परिमेय संख्या तथा एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल अथवा योगफल सदैव एक अपरिमेय संख्या होती है। पाई एक अपरिमेय संख्या है।
शून्य ऋणात्मक एवं धनात्मक नहीं है, इस पर कोई भी चार्ज निगेटिव पॉजिटिव नहीं होता। जब किसी संख्या यानी शून्य में किसी संख्या से भाग दिया जाता है तो वह हमेशा जीरो आता है और जीरो एक रियल नंबर यानी कि वास्तविक संख्या आती है। जबकि जीरो से किसी संख्या में भाग देते हैं तो नॉट डिफाइन यानी कि इनफाइनाइट आता है और जो कि परिभाषित नहीं है। थैंक यू दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको सब हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि आने वाले वीडियो आपको मिले सबसे पहले।